सबको नमश्कार करोना से निपटने के लिए दिल्ली में हम लोगों ने लॉकडाउन लगाया है लॉकडाउन लगाना ज़रूरी था ताकि करोना के केसेज में कमी आ सके चेन तूट सके लेकिन हम सब लोग जानते हैं कि लॉकडाउन खास कर गरीब लोगों के लिए बहुत बड़ा आर्थिक संकट पैदा कर देता है खास कर उन लोगों के लिए जो दिहाडी करके रोज कमाते हैं रोज खाते हैं ऐसे लोगों के लिए तो अपना घर चलाना मुश्किल हो जाता है पिछले हफ़ते हम लोगों ने खासकर मजदूरों के लिए ऐलान किया था कि हर मजदूर के एकाउंट में पांच-पांच हजार रुपे हम लोगों ने डालने का ऐलान किया था उनके अकाउंट में पांच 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 जाजार उपे जावी चुके हैं जो लोग बिमार होते हैं जिनके आर्टी पीसेर की रिपोर्ट पॉजिटिव आ रही है उनको भी अलग से मदद करने की हम लोगों ने एलान किया था उन मजदूरों के लिए आज हम दो निर्ने हम लोगों ने लिये हैं एक तो ये कि जितने दिल्ली में राशन काड़ धारक हैं लगबग 72 लाख राशन काड़ धारक हैं इन 72 लाख लोगों को अगले दो महीने के लिए मुफ्च में राशन किया चाएगा इसका मतलब आप ये मत निकालिएगा कि लॉगडाउन दो महीने चलेगा भगवान ना करे जादा दिन चलाना पड़े भगवान करे कि जल्दी केसिस कम होना चालू हो और जल्दी लॉगडाउन खतम हो लेकिन जो आर्थिक तंगी से गरीब आदमी जूज रहा है उसको मदद करने के लिए अगले दो महीने के लिए सरकार ने निरने लिया है कि अगले दो महीने के लिए सब को राशन मुफ्त दिया जाएगा दिली सरकार की तरफ से और दूसरा निरने ये है कि जितने दिली में आटो चालक हैं टैक्सी चालक है ये बिचारे रोज आटो चलाते थे टैक्सी चलाया करते थे शाम को थोड़े पैसे घर ले जाते थे और उसे से इनका घर चला करता था इन लोगों के घर में कोई बहुत ज़्यादा सेविंग्स भी नहीं होती गरीब लोग होता है पिछले कुछ हफतों से दिल्ली के अंदर लॉगडाउन है जिसके वज़े से इन लोगों की रोजी रोटी बिल्कुल खतम हो गई है बिल्कुल बंद हो गई है तो जैसे पिछली साल हम लोगों ने किया था पिछली साल भी जब लॉगडाउन लगा था तो दिल्ली के सभी आटो चालकों को और टैक्सी चालकों को दिल्ली सरकार में पांच-पांच हजार उपे से दे के मदद की थी आज भी हम ये निरने लिया है कि हम दिल्ली सरकार सभी आटो चालकों और टैक्सी चालकों को पांच-पाच हजार रुपे दे कर मदद करेगी ताकि उन लोगों को इस आर्थिक तंगी के दौर में थोड़ी सी मदद मिल सके मैं ये तो नहीं कहूंगा कि उनके सारी जो जितने देली वो कमाते थे वो उससे मदद होगी लेकिन मैं उमेद करता हूँ कि इस आर्थिक तंगी के दौर में उनको मदद मिलेगी तो लगबग पिछली बार भी हम लोगों ने एक लाख चपन हजार ऐसे ड्राइवर्स की मदद की थी उन सब की मदद इस बार भी दिली सरकार करेगी ये बहुत ही कठिन दौर है जिससे हम सब लोग गुजर रहे हैं और खासतोर से ये जो सेकंड वेव आई है ये सेकंड वेव तो बहुत बहुत ज़ादा खतरनाक है हम सब लोग देख रहे हैं कि चारो तरफ कितना दुख है चारो तरफ लोग कितने परिशान हैं चारो तरफ लोग कितने बिमार हैं मेरी सब लोगों से हाथ जोड के विंती है कि ये समय हमें एक दूसरे की मदद करने का है ये समय एक अच्छा इंसान बनने का है सब लोग, चाहे वो किसी भी पार्टी के हो चाहे इस पार्टी के हो, चाहे बीजेपी के हो चाहे कॉंग्रिस के हो, चाहे आम अदमी पार्टी के हो, सब लोग आपस में मिलके एक दूसरे की मदद करें इस वक्त कोई राजनीती नहीं करने, सब मिलके करें चाहे किसी भी धरम के हो, चाहे किसी भी जात के हो, ये बिमारी तो किसी को नहीं देखती चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो सब एक दूसरे की मदद करें अगर कोई बिमार है उसको अस्पिताल में एड्मिट कराने की मदद कर सकते हैं अगर कोई किसी को बेड नहीं मिल रहा है उसको बेड दिलवाने में ढूनने में उसकी मदद कर सकते हैं अगर किसी को कई बार केवल सूचना मिल जाने से काफी मदद मिल जाती है किसी को ऑक्सीजन दिलवाने में मदद कर सकते हैं किसी के घर में सब बिमार हो गए उनको खाना खिलाने में मदद कर सकते हैं उनके धर पे खाना पहुँचाने में मदद कर सकते हैं इस वक्त ऐसे बहुत लोगों के जिनकी रोजी रोटी नहीं चल रही होगे, गरीब लोग हैं, उनको आर्थिक मदद कर सकते हैं ताकि उनका घर चल सके, तरह तरह से आप लोगों की मदद कर सकते हैं, मेरी सब लोगों से अपील है, हाद जोड के अपील है, कि सब की मदद एक दूसरे की मदद कीजिए बहुत पुनने लगेगा और तभी देश की तरक्की होगी और अगर हम सब मिलके इस से लड़ेंगे तो मुझे पूरी उमीद है कि बहुत जल्द हम करोना से जीत पालेंगे नमस्कार